तो दोस्तों, अगर आपकी भी Play Store में something went wrong या नो इंटरनेट या try again करके एरर आता है तो उसको कैसे सॉल्व करें कि आपका यहाँ पे Play Store काम करने लगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मेरा Play Store ओपन है और यहाँ पे मैं जैसे ही Play Store ओपन किया हूँ तो यहाँ पे try again लिख रहा है और कभी-कभी something went wrong लिख रहा है। तो इसको कैसे सही कर दें कि ये पहले जैसा काम करने लगे और ये एरर ना आए, तो क्या करना होगा कि जिसके वजह से ये सही हो जाए। तो चलते हैं, video को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे क्या होता है। तो दोस्तों, अगर ये problem आता है तो आपके मोबाइल में ज़रूर सेटिंग से छेड़छाड़ हुआ है, इसके वजह से ये problem आता है। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे तो देखते हैं कैसे करते हैं। तो यहाँ पे मैं बैक आ जाऊँगा। बैक आने के बाद यहाँ पे सेटिंग खोलूँगा। सेटिंग खोलने के बाद यहाँ पे मैं स्क्रॉल करके नीचे आऊँगा। तो यहाँ पे जैसे स्क्रॉल करके नीचे आऊँगा तो यहाँ पे ऐप वाला ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा। जैसे ऐप वाला ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ऐप मैनेजमेंट का एक सबसे ऊपर ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करूँगा। जैसे इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं सब एप्लीकेशन का फाइल खुल गया और यहाँ पे सब एप्लीकेशन शो होने लगा। तो यहाँ पे मैं Play Store देख लेता हूँ किधर है और आप भी देख लीजिएगा। और यहाँ पे जैसे ही Play Store मिलेगा मैं इसको ओपन करता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं लिख रहा है गूगल Play Store. तो यहाँ पे मेरा Play Store है, तो मैं इस पर क्लिक करके ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद इस तरीके से ये ओपन हो जाता है और यहाँ पे नीचे कुछ सेटिंग दिखाने लगता है। तो यहाँ पे आप कभी सेटिंग खोले होंगे और छेड़छाड़ किए होंगे जिसके वजह से वो एरर आ रहा है, तो उसको सॉल्व कैसे कर दें कि वो आसानी से सॉल्व हो जाए और कोई आपको दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ पे स्टोरेज यूजेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे स्टोरेज यूजेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे ऊपर लिखा है क्लियर डाटा। तो सबसे पहले इसको क्लियर डाटा कर लेंगे इस तरीके से, और उसके बाद यहाँ पे कुछ ओके करने को बोलेगा तो ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आपके Play Store में जितना भी वायरस रहेगा वो क्लियर हो जाएगा और फ्रेश चलने लगेगा। तो यहाँ पे ये करने के बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पे फिर से आपको यहाँ पे देख सकते हैं डाटा यूजेज वाला ऑप्शन ऊपर लिखा है, तो इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे नीचे आएंगे, देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं दो सेटिंग है जो कि ऑन है। तो यहाँ पे लिख रहा है पहला सेटिंग डिसेबल मोबाइल डाटा और दूसरा सेटिंग लिख रहा है डिसेबल वाईफाई। तो ये दोनों ऑप्शन को बंद करके रखना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये दोनों चालू हो गया है, जिसके वजह से मेरे Play Store में एरर आ रहा है, इसी के वजह से आ रहा है। तो इन दोनों ऑप्शन को बंद कर देना है। इसको बंद करने के बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको सीधे होम पे आना होगा। होम पे आने के बाद यहाँ पे Play Store फिर से खोल लेंगे। जैसे Play Store खोलते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं लाइव प्रूफ मैं आप सभी को दिखा दिया कि Play Store में जो एरर आ रहा था something went wrong का या नो कनेक्शन या try again का, तो वो क्लियर हो गया। तो कभी-कभी आप अपने सेटिंग को खोलते हैं उस समय छेड़छाड़ कर देते हैं, जिसके वजह से ये दिक्कत हो जाता है। तो अगर आप में भी अगर इस तरीके से दिक्कत हो गया है और आपके भी Play Store में एरर आ रहा है तो उसको इस तरीके से सही कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको मैं लाइव प्रूफ दिखा दिया और आप भी इसी तरीके से इसको सही कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की video में बस इतना ही, फिर से एक अगले video में मिलेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसा ऐसा video लाता रहता हूँ।